Hello everyone, babymommassageandtips channel में हम POOJARAHUL आज आपको ninth month ninth month pregnancy के बारे में बोल बताने वाले हैं। यह हमारा थर्ड सेक्शन है। अब हम आज true pains and false pains इसके बारे में बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं फॉल पेन्स क्या होते हैं। फॉल्स पेन जो है थोड़ा ये माइंड में भी होता है। अभी नाइन्थ मंथ स्टार्ट हो गया है तो अभी पेन स्टार्ट होने वाले हैं, थोड़ा मन में रहता है। इसके वजह से थोड़ा भी दर्द हुआ तो हमें लगता है कि अभी पेन स्टार्ट हो रहे हैं, अभी हॉस्पिटल जाना पड़ेगा क्या, थोड़ा ऐसा भी होता है। इसीलिए हम दोनों का फ़र्क जो है वो बताने जा रहे हैं। तो जो हम अभी आपको फॉल्स पेन बता रहे हैं वो जो है ज़्यादा तेज नहीं रहते, उसका जो पेन है ज़्यादा नहीं रहते हैं, वो माइल्ड रहते हैं। जो पेन्स आते हैं वो धीरे धीरे आते हैं, सहन करने जैसे होते हैं, ज़्यादा सहन न करने जैसे नहीं होते हैं और धीरे धीरे आते हैं और कंटिन्यू चालू रहते हैं। ऐसे लगता है दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, बस इतना ही महसूस होता है और पेट में दर्द हो रहा है ऐसा लगता है। कभी कभी थकान के वजह से पीठ दर्द होता है तो भी हमें लगता है कि अरे अभी नाइन्थ मंथ स्टार्ट हो गया है, हमारी ड्यू डेट नज़दीक आ गई है, इसलिए पेन हो रहा है, ऐसे हमें लगता है। ये जो पेन है ऐसे अगर आपको लगता है तो आपको क्या करना चाहिए, थोड़ा रेस्ट लेनी चाहिए, रेस्ट लेना चाहिए, थोड़ा वॉक करना चाहिए। रेस्ट लेने से, वॉक करने से आपको उसका दर्द कम लगेगा। एक पोजीशन में आप करवट ले लेके सो रहे हैं तो दूसरी करवट बदल के देखो, ऐसा कुछ करने से भी आपका कमर दर्द कम हो जाएगा तो आपको लगेगा अरे हाँ पेन रिले रिलैक्स हो गए हैं। इस तरह से वो रहते हैं। और इस पेन में आपको जो वाटर लीक जो बोलते हैं, यूरिन जैसी पास होती है उस तरह सा जो पानी आता है, ऐसा कुछ होता नहीं है। अगर ट्रू पेन होगा तो थोड़ा ये भी सिम्टम्स रहते हैं। तो अगर ऐसा कुछ लगा आपको दर्द हो रहा है, जो ऐसा कंटिन्यू थोड़ा थोड़ा पेन लग रहा है आपको, तो फॉल पेन फॉल्स पेन रहते हैं। अभी हम ट्रू पेन्स कैसे रहते हैं ये आपको बता रहे हैं। ट्रू पेन्स जो है वो ज़्यादा तेज रहते हैं, ज़्यादा दर्द वाले रहते हैं, उसमें ज़्यादा दर्द रहता है, ज़्यादा पेनफुल रहता है वो। वो जो है बैक के यानी कमर के साइड से पेट के इधर आ जाते हैं और वो दस मिनट में एक पेन जो है वो आधा मिनट की तो होती ही है। ऐसा दस मिनट, फिर पाँच मिनट, फिर तेज़ी से ऐसे डिस्टेंस वाइज जल्दी जल्दी आते हैं वो। कंटिन्यूस कंटिन्यूसली एक जैसा पेन नहीं रहता है, वो पेन बढ़ता जाता है। जैसे फॉल पेन्स जो है वो जो है फ्लैट रहते हैं, उस तरह से ये जो है बढ़ते जाते हैं, दर्द बढ़ता जाता है। इसको कहते हैं हम ट्रू पेन्स। उसमें पेट भी कड़क लगता है, पेट थोड़ा नीचे के साइड में आता है, क्योंकि अंदर का बेबी जो है अभी पेनविल में उसका सर आ रहा है, इसलिए बेबी अभी नीचे आ रहा है, अपना पेट थोड़ा नीचे आ गया है। सांस लेने में जो दिक्कत होती थी वो अभी हमें नहीं हो रही है। इस ये सब जो सिम्टम्स है ये नाइन्थ मंथ के सिम्टम्स है और ये जो पेन जो है ये ड्यू डेट आने के सिम्टम्स है, अभी डिलीवरी होने वाली है। इसके सिम्टम्स जो है ये जो पेन हो रहा है उसके सिम्टम्स है। और क्या सिम्टम्स रहते हैं? वाटर ब्रेक होता है, किसी का झट से हो जाता है, किसी का धीरे धीरे होता है, जैसे यूरिन पास होती है उसी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी निकलता है। वो जो है कलरलेस रहता है और पतला रहता है, जैसे यूरिन रहती है उसी तरह से स्टिकी नहीं रहता, वाइट डिस्चार्ज जो होता है उस तरह से नहीं होता है। और जो है थोड़ा बहुत ब्लीडिंग भी आ सकती है उसमें, ये सब होता है। और बार बार पोटी होती है, होने जैसा लग महसूस होता है, ऐसा लगता है अभी हमें पोटी होने वाली है, ऐसा हमें ऐसा लगता है। ये सब जो सिम्टम्स है ये अपनी ड्यू डेट आ गई है इसके सिम्टम्स है। अगर ऐसा सब कुछ हो रहा है, वाटर लीक हो रहा है, पोटी आ रही है, ऐसा लग रहा है, दर्द ज़्यादा हो रहा है, तो आपको उनको अपना अपने डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि अभी बेबी जो है बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है, इसलिए सब दर्द आपको स्टार्ट हो रहा है। अभी इसी तरह से अभी ये जो है ट्रू पेन्स और फॉल पेन्स ये आपको बता दिया है। और अभी नाइन्थ मंथ का ही थोड़ा हम बता देते हैं। अभी नाइन्थ मंथ जो स्टार्ट हो गया है तो अभी हमने बैग तो पहले से ही पैक करके रखी है, उसमें हमने मेडिकल फाइल रखी है, बेबीज़ के कपड़े जो डॉक्टर ने लिस्ट दी है उस हिसाब से सब एक सब रखा है। और अब जब नाइन्थ मंथ में जो पहली विज़िट करते हैं तब हमने क्या क्या किया है, डॉक्टर से लिस्ट ले ली है। और दूसरा जो है एक बात जो है डॉक्टर को हमें बताना है, वो अपने ब्रेस्ट ब्रेस्ट का निपल अगर अंदर हो जाएगा तो बेबी को सकिंग को प्रॉब्लम आ सकती है, वो देखना बहुत ज़रूरी है। एक बार आप गायनेकोलॉजिस्ट से वो चेक कर लेना, अगर आपके निपल्स अंदर हो गए तो वो ऊपर के साइड निकालने के लिए कुछ वो एक्सरसाइज बताएंगे। सिरिंज मिलती है जिससे हम निपल्स जो है वो खींच लिया तो वैक्यूम जैसा वो निपल बाहर निकल आता है।
हम जो नहाते हैं तब थोड़ा एक्सरसाइज करवा सकते हैं, गर्म पानी, गार पानी से। दूसरा थोड़ा ऑयल लगा सकते हैं, उससे मसाज कर सकते हैं। थोड़ा निपल का आगे कैसे आ सकते हैं, उसका हम मसाज भी कर सकते हैं। ये सब आपको नाइन्थ में मंथ में या एट मंथ में ध्यान रखना है निप्पल का। जो ब्रेस्ट के निप्पल है वो ठीक है कि नहीं, ये गायनेकोलॉजिस्ट को आप खुद दिखाना है। अगर वो भूल गए तो भी आपको दिखाना है कि ये बराबर है क्या, क्योंकि बाद में जब डिलीवरी होने के बाद में कोई दिक्कत ना आए, बेबी को लैच करने में, बेबी को सक करने में दिक्कत ना आए, इसलिए ये ज़रूर ध्यान रखना। डॉक्टर भूल गए तो भी आप याद करना उनको, थोड़ा एक बार हमारे ब्रेस्ट के निपल चेक कर लेना, ऐसे डॉक्टर से आप पूछ लेना, बता देना और वो ज़रूर करना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी ये दिक्कत आती है। हम देखते हैं बहुत सारे मॉम को ये दिक्कत आती है, निप्पल अंदर के साइड होते हैं और उसी कारण सकिंग करना नहीं आता, फिर निप्पल सीड यूज़ करना पड़ता है। बच्चों को निप्पल सीड की आदत पड़ जाती है, फिर फिर वो डायरेक्टली सक नहीं करते और डायरेक्टली सक करना सबसे अच्छी बात है। तो ये सब प्रॉब्लम बाद में ना आए, इसीलिए हमें ये सब पहले ही कर लेना है। और एक बात हम आपको बताना चाहते हैं, जब अपनी डिलीवरी होती है तब हॉस्पिटल वाले हमें सैनिटरी पैड जो यूज़ करते हैं हमारे लिए, वो बहुत अनईजी हो जाते हैं हमारे लिए। तब क्या करना चाहिए हमें, अपने खुद के घर से जाते समय, जब हम हम घर घर से ही हॉस्पिटल जाते हैं, तभी हम जब बैग में हमें अपना कंफर्टेबल सैनिटरी पैड रखना चाहिए। ये वो ये भी बात उतनी ही ज़रूरी है, क्योंकि जब सैनिटरी पैड अच्छे हो ना, फीलिंग हमें अच्छी आती है। हॉस्पिटल के पैड यूज़ करने से हमें चिड़चिड़ापन आ जाता है, इसीलिए ये भी बात आप ध्यान रखना सैनिटरी पैड की। अभी मार्केट में सैनिटरी पैंटीज़ भी आते हैं, वो तो बहुत अच्छे है और उसे तो बिल्कुल चिड़चिड़ा लगता नहीं है और बहुत है। हम उसकी लिंक आपको नीचे बता देते हैं और वो कैसे रहते हैं ये आपको बताते हैं। ये इस तरह से होती है सैनिटरी पैंट जो है वो इस तरह से होती है। ये देखो, आपको दिखाई दे रही है क्या? हाँ, इस तरह से होती है। ये अगर आप यूज़ करो, करोगे तो आपको बहुत अच्छा महसूस होगा। ये भी बात ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अपना निपल कैसे है ये देखना ही भी ज़रूरी है और सैनिटरी पैड की भी बात आप ज़रूर ध्यान में रखिए। ये आप करके देखो, आपके डिलीवरी के बाद आपको बहुत हैप्पी लगेगा। हैप्पी प्रेगनेंसी के लिए क्या करना है हमने लास्ट सेक्शन में आपको बता दिया है, मगर अभी आपका खुद का ध्यान रखना है, आपके खुद के कपड़े।
और ख़ुद का जो हमने बोला निपल सैनिटाइज पैड, ये सब आप एक बार चेक कर लेना है, ये ज़रूर ध्यान में रखना है। अभी इसी सब, ये सब करने के बाद, सब तैयारी करने के बाद जब पेन होगा तब आपको बैग लेके हॉस्पिटल जाना है। हॉस्पिटल जो आपके साथ आने वाले हैं उनको आपकी बैग दिखा देना है। ये बैग लेके जिसमें आपके मेडिकल फाइल है, ये सब उनको सौंप देना है कि ये लेके आप भी हमको जाना है। ये कभी नहीं भूलना, मेडिकल फाइल कभी भी नहीं भूलना। अभी कोविड चालू है, कोविड का रिपोर्ट होगा, कोविड टेस्ट की होगी आपने, वो रिपोर्ट भी उसमें चाहिए फाइल में। ये सब अच्छी तरह से फाइल लगा ली है क्या आपने, कोविड का रिपोर्ट भी है क्या उसमें, सब देखना है। कोविड का रिपोर्ट अगर आपके पास नहीं होगा तो डॉक्टर आपको अंदर नहीं लेंगे, ये भी आप ध्यान रखो। इसलिए अभी ये जो चालू है कोविड का, इसमें आपको कोविड का रिपोर्ट अच्छी तरह से फाइल में लगा के रखना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और एक बात आपको याद रखनी है, अब हम पेन स्टार्ट हो, आपकी ड्यू डेट आ गई है, आपको पता है अभी उसके आसपास, तो आप है ना डिलीवरी के बाद जब घर आने वाले हो तब थोड़ा घर का सेटिंग भी अच्छी तरह से कर लेना है। बेबी को कहाँ रखना है, आपका बेड कहाँ होगा, ये जो चीज़ें बेबी के थोड़ी बहुत चीज़ें होती है, नैपकिन होता है, डायपर्स होते हैं, थोड़े बहुत बेबीज़ के कपड़े रहते हैं, दुपटे बोलते हैं जो स्वैडल बोलते हैं, वो जो है टॉवेल है, और बेबी के नहाने की जो प्रोसेस है उसमें क्या-क्या चाहिए, ये सब पूरा आप अगर जाने से पहले अरेंज करके रखोगे तो आने के बाद जो है आपको एक तो थकान आई होती है, सब घर के लोग बिजी रहते हैं, बेबी आने की एक खुशी भी रहती है, थोड़ा तनाव भी रहता है, और उसमें अगर ये जो हमने तैयारी करके नहीं रखी तो ज़्यादा टेंशन आ जाता है कैसे होगा अभी। इसीलिए अगर आप कर सकोगे तो ज़रूर करना है, आपकी सब चीज़ें बेबी के सब चीज़ें जगह जगह पे रखना है, क्योंकि अभी हम जब डिस्चार्ज कर करके आ जाओगे तब क्या होने वाला है, मसाज स्टार्ट होने वाला है। उसी मसाज के हिसाब से जो आपने आप आपने जो अपने मसाज एक्सपर्ट को बुलाने वाले हैं उसको पूछ के क्या-क्या चाहिए उसको सामग्री सब लिस्ट करके उसी तरह से आपको सब सामान अपने एक बास्केट बना के रखना है। बेबी के एक बास्केट जिसमें बेबी के सब सामग्री हो, एक आपकी खुद की एक बास्केट जिसमें आपकी सब सामग्री हो, ये सब जो मसाज एक्सपर्ट है उसके पास से लेके पूरा जो है तैयारी करके रखना है। ऐसा अगर आप करोगे, जब रिटर्न आ जाओगे बेबी लेके तो आप खुश ही खुश रहोगे, आपको बिल्कुल तनाव नहीं आएगा और फ्रेश महसूस करोगे आप। ये बात ज़रूर ध्यान रखना है। अगर आपका आपको हमारा चैनल पसंद आ गया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक करना मत भूलिए। Thank you.